हेलो एवरीवन, तो यार आज हम बात करने वाले हैं Lovely Professional University, जिसे कि आप प्यार से LPU भी कहते हैं, जो कि हमारे यार पंजाब में है। इसकी पूरी डिटेल्ड कॉलेज रिव्यू करने वाले हैं यार कि यहाँ पे जाना क्या वर्थ इट रहने वाला है, क्या यहाँ की यार इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, यहाँ की फैसिलिटीज़ क्या मिलती है, यहाँ के प्लेसमेंट्स क्या है, क्योंकि प्लेसमेंट्स को लेकर के बहुत ज़्यादा लोगों ने हाइप क्रिएट कर रखी है। कुछ लोग कहते हैं बहुत ही गंदा प्लेसमेंट होता है यहाँ का। आपका यहाँ पे क्या मतलब पूरी फैसिलिटीज़, कैंपस लाइफ किस तरीके से होता है, एडमिशन प्रोसेस कैसे होता है, कौन-कौन से कोर्सेस ये लोग प्रोवाइड करते हैं, सारी की सारी चीज़ हम डिटेल्ड में करने वाले हैं। आपको यार यहाँ का कॉलेज बहुत ही मस्त लगने वाला है। अगर मैं कैंपस की बात करूँगा तो बहुत ही बढ़िया है, आपको प्यार हो जाने वाला है। इसका कैंपस टूर भी मैं इसी वीडियो में दिखा रहा हूँगा, तो इसलिए यार बने रहना। अब हम एक एक करके चीज़ें स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ यार, अगर हम किसी भी कॉलेज की अगर रिव्यू कर रहे हैं तो एस्टैब्लिश्ड कब हुआ है, कितना पुराना कॉलेज है। ये कॉलेज यार हमारे 2005 में एस्टैब्लिश्ड हुआ था। अप्रॉक्सीमेटली 17 ईयर्स इसे हो चुके हैं और 17 साल बहुत ही ज़्यादा होता है, कम यानी कि बहुत अच्छा कॉलेज है। अगर हम पुराने की भी बात करें कॉलेज की यार एनआईआरएफ रैंकिंग अगर मैं इंजीनियरिंग की बात करूँ 2021 में 66 रही थी, जो कि यार बहुत ही बेस्ट रैंकिंग अगर मैं कहूं कॉलेज के अंदर होती है। अगर हम चले इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ तो इस कॉलेज का आपको बिल्कुल ही क्या कहूं तो मुझे भी प्यार हो गया है इस कॉलेज से एक तरीके से, क्योंकि इस कॉलेज का इंफ्रास्ट्रक्चर इतना बढ़िया है कि मैं क्या ही कहूं। 600 एकड़ में बनाया गया है इस कॉलेज को, जो कि बहुत बड़ा होता है। आप लोग घूमते घूमते आप लोग परेशान हो जाओगे, लेकिन कॉलेज का कैंपस ख़त्म नहीं होने वाला है। आपको कॉलेज के अंदर ही मॉल मिल जाएगा, ये बहुत बड़ी चीज़ है यार, कॉलेज के अंदर मॉल प्रोवाइडेड है, ऐसा किसी कॉलेज में नहीं होता। इनका खुद का स्टेडियम तक है, कैफे मिल जाएगा, हर चीज़ आपको खाने पीने की मिल जाएगी, कुछ इशू नहीं होने वाला है। कॉलेज के अंदर ये लोग फेस्ट आपको इतने ज़्यादा अच्छे होते रहते हैं। यहाँ पे यार बहुत बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ यहाँ आते हैं फेस्ट के अंदर, बहुत ही बड़े बड़े। मैं अगर नाम कहूँ तो जैसे नरेंद्र मोदी सर हमारे ये तक आ चुके हैं इस कॉलेज के अंदर, ठीक है। अगर मैं फैसिलिटी बहुत सारे सिद्धार्थ मल्होत्रा, अक्षय कुमार, ये सब आते हैं इस कॉलेज के अंदर। इतनी ज़्यादा इन्होंने मतलब बहुत अच्छा सा कैंपस, लेबोरेटरीज बहुत अच्छा, मतलब सारे लैब्स हो गए, ऑडिटोरियम हो गया, जहां जाओगे वो मस्त लगेगा। यानी कि जितनी ये लोग फीस लेंगे, फीस मैं बताने वाला हूं, उस फीस के लिए वर्थ इट रहेगा ये पूरा का पूरा कॉलेज। पूरी कैंपस लाइफ, पूरा कॉलेज लाइफ आपका बहुत अच्छे से बीतने वाला है। स्पोर्ट्स फैसिलिटीज सब कुछ प्रोवाइडेड होता है, क्रिकेट, बैडमिंटन, वॉलीबॉल, सारे गेम्स आप लोग यहाँ पे खेल सकते हो। यहाँ पे कोर्सेज की बात करें कि कौन-कौन से कोर्सेज यहाँ पे प्रोवाइड करे जाते हैं, तो यहाँ पे आपके लिए बहुत सारे कोर्सेस हैं। जितने भी कोर्सेस आपने नाम सुने होंगे सारे कोर्सेस आ जाते हैं। हमारे इंजीनियरिंग का कोर्स आ जाता है, मैनेजमेंट आ जाता है, B com, M B.
सारी चीज यहाँ पे कराई जाती है। अब क्या ही चाहिए कोर्सेज के मामले में इस कॉलेज में हर कोर्स लगभग प्रोवाइडेड किया गया है और हर कोर्स में अच्छे होते हैं। लेकिन मैं अगर कहूँ कि देखो जैसे सारे कोर्सेस अच्छे हैं, ऐसा नहीं कह रहा कि वो बेकार हैं, लेकिन अगर मैं टॉप कोर्स की बात करूँ कि इस कॉलेज में जो टॉप पे रहता है कि हाँ इस पे ज़्यादा ही फोकस्ड रहते हैं, कोर्स हमारा होने वाला है इंजीनियरिंग यानी कि बीटेक और एमबीए। ये दो हमारे कोर्सेस ऐसे हैं जहां पे जाकर के बहुत ही अच्छा यहाँ पे सारी चीज़ दी जाती है, बहुत बढ़िया से होता है। और कोर्सेस में भी सारी चीज़ें हैं, बट हाँ इसमें मेनली ज़्यादातर फोकस किया जाता है। बीटेक के अंदर भी बात करूँ तो उसमें बहुत सारी ब्रांचेस हैं, C S C, E C, mechanical, civil, सब कुछ है यहाँ पे, ठीक है। तो कोर्सेज के मामले में आप लोग टेंशन नहीं लेनी है। अब इस कॉलेज के यार एडमिशन प्रोसेस की तरफ चलते हैं कि इस कॉलेज में एडमिशन फिर किस तरीके से मिलता है, ठीक है। तो इस कॉलेज में यार एडमिशन लेने के बहुत सारे तरीके हैं, इसमें आप इजीली एडमिशन करा सकते हो। कोई भी बच्चा अगर सोचता है एडमिशन कराना तो they can easily go in this college. सबसे पहली चीज़, क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स के बेसिस पे आपको लोगों को एडमिशन मिल जाएगा, जो भी आपके परसेंटेज होंगे उस बेसिस पे आपको मिल जाने वाला है। सेकंड चीज आप लोगों को क्या मिल जाएगी, यहाँ पे आपको LPU NEST का एग्जामिनेशन होता है, वो देकर के आप लोग यार इसमें ले सकते हो, पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। थर्ड थिंग यार आपकी jee mains, जो आप jee mains अभी देने वाले हो, ये सारे मोड हैं आपके एडमिशन होने के। बस एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करूं तो यार 60% फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स के अंदर आपको बना के रहना पड़ता है इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स को, तीनों को ओवरऑल मिला करके, ठीक है। इतना सा क्राइटेरिया और कोई भी क्राइटेरिया नहीं है। तो एडमिशन प्रोसेस भी बहुत ही ईजी होता है और बहुत सारे तरीके हैं जहां से आप लोग इसमें एडमिशंस ले सकते हो। अगर अब हम आ जाते हैं स्कॉलरशिप्स और फीस क्या है इस कॉलेज की, तो स्कॉलरशिप सबसे पहले मैं बता देना चाहूंगा बहुत सारे स्कॉलरशिप हैं। क्लास ट्वेल्थ के परसेंटेज के बेसिस तक पे भी ये यहाँ पे ये स्कॉलरशिप देते हैं। jee mains के बेसिस पे, jee mains में आपके अच्छे परसेंटाइल है 90, 95, 85, इन पे भी आपको यार बहुत सारा मिल जाता है, 20%, 30%, इस तरीके से आप लोगों को मिल जाता है स्कॉलरशिप। LPU NEST का जो एग्जामिनेशन होता है उसमें भी अगर आप जाओगे तो वहां पे भी आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी, उसमें अगर आपकी अच्छी रैंक होती है। लेकिन इसके लिए देखो क्या एक क्राइटेरिया इनका होता है कि देखो ये फेज वाइज लेते हैं, फेज वाइज एडमिशंस होते हैं। तो जो सबसे पहले फेज में जाएगा उसको ज़्यादा स्कॉलरशिप मिलेगी, जो दूसरे फेज में जाएगा उसको कम स्कॉलरशिप मिलेगी। तो अगर कोई बच्चा एडमिशन की सोच रहा है तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी इनका एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लेना। और कॉलेज फीस की अगर मैं बात करूं तो देखो यार वैसे इनका पर सेमेस्टर वाइज भी है, 1,20,000 के अप्रॉक्स है, ठीक है। अगर मैं ओवरऑल बात करूं कि कॉलेज की फीस आपको पूरा कितना पड़ जाएगा हॉस्टल मिला करके, हॉस्टल देखो यहाँ पे हॉस्टल की फैसिलिटीज भी सारी है, हॉस्टल में आपको एसी प्रोवाइडेड होगा, बेड होंगे, सारी चीज होंगी। बहुत ही, मैं कहा ना इस कॉलेज में अगर जाओगे तो किसी भी चीज के लिए शिकायत आपको नहीं होने वाली है, इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई शिकायत नहीं मिलेगी, बहुत ही बढ़िया होने वाला है। इंफ्रास्ट्रक्चर में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, हॉस्टल में सारी फैसिलिटीज, मैस सब कुछ मिलता है यहाँ पे, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। वहाँ की आपको बहुत सारे सीटर मिलते हैं, 2 सीटर, 3 सीटर, 4 सीटर, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि ज़्यादा 4 सीटर 3 सीटर में जाओ, 2 सीटर तक ठीक रहता है एक रूम में, ठीक है ना। ज़्यादा सीटर में आपको खुद को प्रॉब्लम, अब मान लो किसी की फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं है तो they can go for it, लेकिन हाँ आपको ये सारी फैसिलिटीज मिल जाती है। जो टोटल फीस पड़ती है अगर मैं बीटेक की बात करूं तो अप्रॉक्सीमेटली यार नाइन से टेन लाख के अप्रॉक्सीमेटली आप सभी का हॉस्टल प्लस कॉलेज फीस सब मिला के, कुछ स्कॉलरशिप भी मिला करके आपको इतने का पड़ जाने वाला है। अगर मैं बीसीए की बात करूं तो यार बीसीए में भी फाइव टू सिक्स लैक्स के अंदर हॉस्टल एंड कॉलेज फीस सब कुछ इंक्लूडेड होकर के फाइव टू सिक्स लैक्स में आप सभी का बीसीए भी कंप्लीट हो जाने वाला है। तो यार फीस भी कोई इस कॉलेज की ज़्यादा नहीं रहने वाली है और साथ ही में आपको इतने ढेरों स्कॉलरशिप्स भी ये कॉलेज आपको प्रोवाइड। अब यार हम आते हैं प्लेसमेंट्स को लेकर के कि LPU के अंदर प्लेसमेंट किस तरीके से होता है। कुछ लोग कहते हैं यार कि सात लाख का पैकेज यहाँ मिलता है एवरेज, कुछ लोग आठ लाख का बोलते हैं, कोई कुछ बोलता है, कोई बोलता है एक करोड़ का पैकेज भी यहाँ मिलता है। तो देखो यार मैं आप सभी को LPU का जो एक्चुअल डेटा है उसके हिसाब से बताना चाहूँगा। LPU के अंदर यार हाईएस्ट जो प्लेसमेंट जा रखी है अभी तक दैट इज 42 लैक्स, जो कि तान्या अरोड़ा थी LPU की ही, उनको यार मिला था 42 लैक्स का, ठीक है, प्लेसमेंट मिला था माइक्रोसॉफ्ट के अंदर। और अगर यार मैं बात करूं रिसेंट का कि रिसेंट में LPU के अंदर कितनी प्लेसमेंट गई है highest, that is 35 lakhs per annum, जो कि दो स्टूडेंट्स को मिला था LPU के अंदर, ठीक है। अगर मैं यहाँ की यार ये बात करूं कि यार कौन-कौन सी कंपनीज आती हैं, तो LPU के अंदर बहुत सारी कंपनीज आती हैं, ठीक है। इस कॉलेज में ऐसा नहीं है कि यार आपको अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलती, बहुत सारी कंपनीज आती हैं। अमेजॉन आता है, कॉग्निजेंट आता है, विप्रो आता है, बोस आता है, यानी कि बहुत सारी कंपनीज है। यानी कि आपको जो अपॉर्चुनिटी की बात है कि बच्चों को अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगा, तो यार इस कॉलेज के अंदर अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइडेड रहती हैं। देखो मैंने ये सारी हाईएस्ट प्लेसमेंट बात करी, एवरेज की बात करते हैं। कोई कहता है कि दस लाख एवरेज है, कोई कहता है नौ लाख एवरेज है, कोई दो तीन लाख पे कहता है। नहीं, यहाँ का अगर मैं एवरेज आपका बात करूं तो एवरेज आप सभी का अगर सारी ब्रांचेस इन सबको देख लूं तो लगभग जाकर के 4.5 से 5 लाख के बीच में अप्रॉक्सीमेटली एवरेज प्लेसमेंट्स जाती हैं। यहाँ पे क्या एक बहुत अच्छी चीज़ है कि यहाँ की डे बाय डे इनका जो 5 लाख से ऊपर जिन बच्चों को यार प्लेसमेंट मिलता है वो डे बाय डे इंक्रीज होता जा रहा है। जैसे कि आप लोग ग्राफ से भी देख सकते हो, हर साल इन लोगों का प्लेसमेंट का जो रिकॉर्ड है जो 5 लाख से ऊपर जाता है वो हर साल ये लोग इंप्रूव कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे यार कॉलेज इंटेक बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे आते हैं, बहुत डाइवर्सिटी में आते हैं, तो इस तरीके से कॉलेज का जो कैंपस लाइफ और ये सारी चीज़ होती है ना, बहुत अच्छे से मेंटेन करा जाता है। तो यार अब हमने सारी चीज़ इसकी जान ली, क्या है, क्या फैसिलिटीज़, क्या मिलता है, सब कुछ आपको अच्छे से मिलता है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं प्रोज और कॉन्स की, कि आपको यहाँ पे सबसे अच्छी चीज़ें क्या मिल जाती हैं। सबसे पहली चीज़ यार इंफ्रास्ट्रक्चर। बंदा जो भी यहाँ जाएगा ना, जो भी आप लोग जाओगे, बहुत बढ़िया होने वाला है यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर, बहुत ही अच्छा आप लोगों को लगेगा। कभी ऐसा लगेगा ही नहीं कि यार मैंने जो पैसे दिए उसके लिए मेरा वर्थ इट ना हो। भाई इतने फेस्ट, इतनी सारी चीज़ें, इतना जो कैंपस लाइफ, आप लेबोरेटरीज में चले जाओ, ऑडिटोरियम में चले जाओ, स्पोर्ट्स में चले जाओ, जहां भी जाओगे आप लोग वहां आपको बहुत मज़ा आने वाला है। पूरे चार साल में एक दिन भी ऐसा नहीं लगेगा कि हाँ आज का दिन मेरा अच्छा नहीं गया। रोज़ आपके मज़े आने वाले हैं, बहुत अच्छा। चाहे मैं पढ़ाई की बात करूँ, सब कुछ।
सारी चीज़ आपको फैसिलिटी सब कुछ मिलेगा यार इंफ्रास्ट्रक्चर से। तो आप लोगों देखो यार कैंपस टूर देख रहे होगे, बड़ा प्यार हो जाएगा आप लोगों को, सोचोगे यार काश इसमें एडमिशन हो जाता मेरा, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा चीज़ है, यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है। और मैं बात करूँ तो प्लेसमेंट भी ठीक है, मैं नहीं कह रहा कि क्या नाम है, देखो यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ आपको बहुत अच्छी मिलती हैं, वरना यार जो ऐसे कुछ कॉलेजेस है जहाँ पे इतनी फीस ली जा रही है हमारे से, लेकिन अपॉर्चुनिटीज़ हमें नहीं मिल पाती है। यहाँ पे यार अमेजॉन जैसी कंपनीज आ रही हैं, हमारे यहाँ पे बड़ी बड़ी कंपनीज आ रही है, इन्फोसिस, आउटलुक, माइक्रोसॉफ्ट तक बच्चे प्लेस्ड होते हैं। यहाँ पे आपको यार अपॉर्चुनिटी की कोई दिक्कत नहीं है, मेन है कि आपको अपना फोकस रहना है, पढ़ाई अच्छे से करनी है चार साल। थोड़ा सा कॉन्स की बात करते हैं, हर कॉलेज में यार अच्छी चीज़ें भी होती हैं और नेगेटिव साइड भी होता है। तो नेगेटिव साइड की अगर हम लोग बात करें तो थोड़ा सा यहाँ पे अटेंडेंस का इशू रहता है, आपको यार अटेंडेंस मेंटेन करके चलना पड़ेगा। आप लोग अगर छुट्टी ज़्यादा मारोगे तो they can create an problem, ठीक है। तो आपको अटेंडेंस को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। दूसरी चीज़ यार बच्चों का स्टूडेंट जो होते हैं, जो थोड़ा सा ये हो जाता है कि क्वालिटी थोड़ी सी वो हो जाती है, क्योंकि हर जगह से बच्चे आते हैं तो बहुत सारे अच्छे भी मिलेंगे, लेकिन बहुत सारे आपको बेकार बच्चे मिलेंगे। कुछ होते हैं ना ज़्यादा थोड़े से ज़्यादा पैसे वाले होते हैं या थोड़ा सा रैंक अच्छी नहीं होती, तो मैं कह रहा हूँ कि वो बच्चे थोड़ा सा इस तरीके कुछ बच्चे आते हैं, ठीक है। उन बच्चों से आपको थोड़ा सा रहना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको संभाल के चलना पड़ेगा, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आप किसी भी कॉलेज में जाओगे तो हर तरीके के बच्चे मिलते हैं। इट डिपेंड्स ऑन कि how you make your groups, कैसे आप अपने ग्रुप्स बनाते हो, जिस तरीके का ग्रुप बनाओगे उसी तरीके से यार कॉलेज लाइफ आपकी बीतेगी। तो वहां पे जाकर के आपको अपनी तरीके से अपने हिसाब से ग्रुप्स चुनने होंगे, जहां से आप लोग बिल्कुल अच्छे से कॉलेज का फायदा उठा सको। अपॉर्चुनिटी में कोई कमी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई कमी नहीं है, हर चीज टू द पॉइंट है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। बस आपको है कि हाँ थोड़ा सा अटेंडेंस मेंटेन करना और बच्चों से अच्छे से मिलना, जो अच्छे बच्चे हों उनसे थोड़े बहुत ऐसे होते हैं, हर कॉलेज में होता है, बात चाहे N I T I T, ठीक है, हर जगह के इस तरीके के होते हैं, तो वो आपको देख करके चलना पड़ेगा, ठीक है। आई होप सो आप सभी को यार पूरा का पूरा कॉलेज रिव्यू मिल गया होगा। आप जाकर कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, आपको कुछ भी डाउट आ रहा है इस कॉलेज के related, you can go in the comment section और जाकर कुछ भी प्रॉब्लम हो हम लोग आपकी सॉल्व कर देंगे। सो बस यार, thank you for watching the video. जय हिंद, जय भारत।